सभी को नमस्कार, फिर से स्वागत है आपका। और सामने है morning glory के फूल और ये पर्पल कलर है और बहुत सुंदर कलर है ये। साथ में मेरे पास दूसरा कलर है, ये है पिंक कलर। ये गर्मियों की Vine है और पूरी गर्मियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करती है। जैसे कि आप मेरी इस वीडियो में देखना, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। और इसके बारे में अगर आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मेरी पहले वाली वीडियो देख लेना, आपको उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करता है ये, लेकिन आज हम इसकी फ्लावरिंग के बारे में नहीं, इसके seeds collect करेंगे, उसके बारे में कुछ डिस्कशन करेंगे। तो आज का टॉपिक इसके seeds के बारे में रहेगा। तो जैसे कि आप देख रहे हो इसमें हैवी फ्लावरिंग हो रही है और जब ये फ्लावरिंग हो चुकी होती है तो उसके बाद इसमें सीड बनने शुरू होते हैं, यानी हमारा सीड पॉड बनना शुरू हो जाता है। तो जैसे इसमें डेली ये एक फूल है तो इस ये जैसे morning glory इसका नाम है तो ये सुबह खिलता है। जब हम जैसे ही उठते हैं तो ये सुबह खिला हुआ मिलता है और ग्यारह बारह बजे तक यानी दोपहर तक ये फूल रहता है, फिर उसके बाद ये ख़त्म हो जाता है। तो एक फूल एक दिन के लिए रहता है। ये जितने भी फ्लावर हैं एक ही सिंगल प्लांट पे हैं, एक ही बेल है ये और इतनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है इसमें। गर्मियों में इसमें लगभग डेली सौ के आसपास फ्लावर खिले हैं।
हरे हरे पत्तों के बीच इसकी जो फ्लावरिंग हो रही है वो कितनी खूबसूरत लग रही है। और ये पूरी गर्मियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करती है। सर्दियों में अभी फ्लावरिंग करेगी अगर आपने इसको डायरेक्ट धूप में रखा है तो। अभी जैसे नवंबर है तो नवंबर के महीने में क्या होता है कि सर्दियों में इसके पत्ते झड़ने शुरू हो जाते हैं और जो इसके सीड पॉड है वो बनने स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे कि अभी ये देखिए, ये इसका सीड पॉड बन चुका है और इसमें चार सीड हैं। चार सीड का ये सीड पॉड होता है और लगभग सभी में चार सीड के आसपास होता है। कोई प्री मैच्योर हो तो सीड उसमें दो या तीन मिलेंगे, बाकी सभी में चार सीड तो ज़रूर मिलेंगे। और अगर इसको ध्यान से देखें तो हमें बहुत सारे seeds हैं हमारे पास इसमें। मैं कोई भी seeds हैं उनको कच्चा नहीं तोड़ती हूँ, पूरी तरह से जब वो ब्राउन हो जाता है, पक जाता है, जो सीड पॉड पक जाएगा तो ब्राउन हो जाएगा और फिर उसके बाद उसके जो Beej हैं वो पक जाएंगे, ब्लैक कलर के हो जाएंगे, तभी मैं उसको यहाँ से हार्वेस्ट करती हूँ। तो इसी में मैं आपको दिखाऊंगी, इसके सीड हार्वेस्ट करेंगे हम अभी। अभी मैं देखती हूँ कोई, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम इसके सीड हार्वेस्ट हो रहे हैं, इससे पहले मैंने इससे कोई सीड collect नहीं किया है। और एक ही प्लांट है, ये बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। और ये देखिए, ये जो बिल्कुल पक चुका है, बिल्कुल सूख गया है। हम इस तरह से जो पक चुके हैं ना सीड पॉड, उनको इस तरह से निकाल लेंगे। और उसमें देखो, मैंने बोला था ना लगभग चार सीड होते हैं इसमें, तो ये ब्लैक कलर के इसके seeds हैं और इनको आप कभी भी लगा सकते हो। मेरा मतलब है कि जैसे आप गर्मियों की बेल है तो इसे फरवरी मार्च में लगा दो, पूरी गर्मियों में अच्छी फ्लावरिंग करेगी। और और भी हैं जैसे कि दिख रही है आपको, मैं यहाँ से collect कर लेती हूँ। और बाकी ग्रीन है वो भी देखिए, मटर के दाने जैसे दिख रहे हैं आपको लगभग सभी। तो ये हरे हैं अभी, अभी पकेंगे तब हम इसको collect करेंगे। आज जितने हैं वो मैं दिखा देती हूँ आपको, जितने मैंने collect किए हैं उतने मैं इसको एंड में, वीडियो के एंड में दिखाऊंगी।
और इस प्लांट के बारे में किसी की कोई भी क्वेरी हो तो मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और साथ में एक दिख रहा है वहाँ पे सामने वो चिड़िया ने घोंसला बना रखा है। तो जैसे हम नवंबर दिसंबर में इसके सीड collect करने के बाद इसको हटा भी सकते हैं, लेकिन मैं नहीं हटाऊंगी क्योंकि इसमें चिड़िया ने घोंसला बना रखा है अभी, तो हम उसको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। और साथ में ये एक दूसरी जो पिंक कलर का है ना, पिंक कलर के फ्लावर आते हैं उसके Seeds हैं, तो ये उसके Seeds पक रहे हैं अभी, इनको मैं हार्वेस्ट नहीं करूँगी। अगर कोई इसका सीड पक के तैयार हो चुका होगा उसी को हटाएंगे।
ये थोड़ा लेट लगाई थी, इस वजह से ये लेट इसमें फ्लावरिंग हुई थी और उसी वजह से इसके Seeds भी नहीं पके हैं, कोई एक आधे ही पक रहे हैं, बाकी सारे ग्रीन हैं। और इसके साथ एक और Vine है जो कि अपराजिता या शंखपुष्पी बोलते हैं जिसको, और ये इसके Seeds मेरे हिसाब से यही है, इसमें बाकी सारे कच्चे हैं, यानी पक्के अच्छे से तैयार नहीं हुए हैं। और इसमें से मैंने यही सीड निकाले हैं। और इसके साथ मैं अगर दिखाऊं तो ये फ्लावर जो दिख रहा है ये अपराजिता का है, वाइट कलर का मल्टी पेटल में, और जो फली है वो भी इसकी Beej भी फलियों में तैयार हो रहे हैं। और सामने ये ऊपर Morning Glory की ये पिंक कलर की वैरायटी है, ये इसमें भी सीड बन रहे हैं। और ये पर्पल कलर के जो Seeds हैं, पर्पल कलर का जो फ्लावर है उसके Seeds collect किए हैं मैंने, वही हैं ये सारे। और अभी बहुत सारे Seeds हैं बनने बाकी, बाकी जितने बन के तैयार हो चुके थे वो मैंने यहाँ से हार्वेस्ट कर लिए हैं। अब हम इनको, जैसे इनको सुखाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये प्लांट पे बिल्कुल पूरी तरह से सूख चुके हैं और इनको हम स्टोर करके रख लेंगे और फरवरी मार्च का महीना जब आएगा जब हम इनको लगा लेंगे। अगर आप चाहे तो अभी भी लगा सकते हो, लेकिन यही है कि ये गर्मी मतलब धूप ज़्यादा पसंद करने वाला फ्लावर है। अभी जैसे मेरे प्लांट पे धूप बिल्कुल नहीं आ रही तो उस पर फ्लावरिंग भी नहीं खिल रही, तो ये गर्मियों में बहुत अच्छी चलती है।
तो बस आज इतना ही, और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you very much.